इस वीडियो में Har Gobind Khorana जी के बारे में डिस्कस करेंगे। ये इमेज में देख सकते हो, Har Gobind Khorana जी हैं ये। रिसेंटली न्यूज में इसलिए हैं क्योंकि देखो 2022 में इनकी सौवीं बर्थ एनिवर्सरी है और जब भी किसी आदमी की जो इम्पोर्टेंट है हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी या फिफ्टी या सेवेंटी फिफ्थ या वन हंड्रेड फिफ्टी ऐसी बर्थ डेट होती हैं तो वो गवर्नमेंट एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है और यूपीएससी के लिए भी, क्योंकि यूपीएससी इस तरह के क्वेश्चन बहुत पूछती है। ये नोबेल प्राइज़ विनर हैं, नोबेल प्राइज़ मिल चुका है इनको, Har Gobind Khorana जी को। इनका जन्म होता है 9 जनवरी 1922 को रायपुर, इंडिया में। उस टाइम पे तो इंडिया में था रायपुर, लेकिन जब पाकिस्तान अलग हुआ तो अभी रायपुर कहाँ पे? पाकिस्तान में, जहाँ पे इनका जन्म हुआ था। रिसर्च और कंट्रीब्यूशन क्या है इनके? न्यूक्लिक एसिड के लिए इन्होंने रिसर्च की थी। 1951 में यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज में ये गए और वहाँ पे सर अलेक्जेंडर टोड एक प्रोफेसर थे, उनके अंडर इन्होंने रिसर्च की। इनके कंट्रीब्यूशन 1970 में जेनेटिक के लिए इन्होंने दिए। इन्होंने रिसर्च की, इनकी टीम और खुद ने इन्होंने रिसर्च की और इन्होंने पहली बार फर्स्ट आर्टिफिशियल कॉपी बनाई थी यीस्ट जीन की। यीस्ट जो खमीर होता है ना, खमीर देखा होगा आपने, उसके जीन की एक आर्टिफिशियल कॉपी बना दी इन्होंने। देखो नेचुरल जो जीन होता है यीस्ट में, नेचुरल तो होता है, इन्होंने लैब में एक कॉपी बना दी उनके जीन की और उनको सिंथेसाइज किया, सिंथेसाइज किया जीन को। बाद में इन्होंने मॉलिक्यूलर मैकेनिज्म के लिए रिसर्च की और इन्होंने देखो वर्टेब्रेट के विजन के लिए रिसर्च की। वर्टेब्रेट मतलब ऐसे प्राणी जिनके पास रीढ़ की हड्डी होती है, जैसे इंसान, आदमी, आदमी के विजन के रिगार्डिंग इन्होंने रिसर्च की। प्राइमरीली इनकी जो रिसर्च है वो बेस्ड है रोडोप्सिन पे। रोडोप्सिन एक प्रोटीन होता है, प्रोटीन लाइट सेंसिटिव प्रोटीन होता है, कहाँ पे? आंख में होता है। जो वर्टेब्रेट की, जो भी ऐसे प्राणी हैं जो वर्टेब्रेट है, जैसे आदमी है, रीढ़ की हड्डी होती है, उनके अंदर रेटिना होती है, आंख के अंदर, आंख के अंदर रेटिना होती है और रेटिना में ये प्रोटीन होता है rhodopsin, light sensitive sensitive protein है। इसके बारे में रिसर्च की इन्होंने। इन्होंने बताया कि इसमें म्यूटेशन के लिए रिसर्च की, म्यूटेशन किया जा सकता है या नहीं, यानी कि रोडोप्सिन प्रोटीन में म्यूटेशन यानी कि चेंज किया जा सकता है या नहीं। ये एसोसिएटेड है रोडोप्सिन रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा के साथ। और ये क्या है? पिगमेंटोसा, रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा, इसकी वजह से क्या है, नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है, लोगों को रात में दिखना बंद हो जाता है, ऐसी बीमारी हो जाती है। तो इनके बारे में रिसर्च की इन्होंने। इन्हें अवार्ड कौन-कौन से मिले? 1968 में इन्हें नोबेल प्राइज मिला। नोबेल प्राइज आप जानते हो पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा प्राइज माना जाता है, अवार्ड पुरस्कार माना जाता है ये नोबेल प्राइज। नॉर्वे और स्वीडन की एकेडमी देती है मिलकर नोबेल प्राइज छह फील्ड में, छह में, उनमें से एक ये भी है फिजियोलॉजी या मेडिसिन। फिजियोलॉजी मेडिसिन के लिए इन्हें मिला 1968 में प्राइज। इन्हें इनके साथ साथ 1968 का प्राइज दो लोगों को और मिला था, क्योंकि इन्होंने अपना प्राइज शेयर किया था तीन लोगों के साथ, मतलब टोटल तीन थे, दो और थे इनके अलावा। मार्शल डब्ल्यू निरेनबर्ग और रॉबर्ट डब्ल्यू हॉले, इनको भी मिला था साथ में। इन्होंने न्यूक्लियोटाइड्स के बारे में जो न्यूक्लिक एसिड में होते हैं उनके बारे में रिसर्च की और जेनेटिक कोड को बताया जो सेल्स के साथ, यानी कि जेनेटिक कोड को, सेल की जो जेनेटिक कोड होती है उसको कैरी करता है न्यूक्लिक एसिड, उसके बारे में रिसर्च की। प्रोटीन का जो सेल सिंथेसिस है उसको कैसे कंट्रोल किया जाता है इसके बारे में रिसर्च की इन्होंने। इन्हें और भी प्राइज मिले, जैसे Albert Lasker basic medical research award 1968 में ही मिला, जिस टाइम पे नोबेल अवार्ड मिला था। नेशनल मेडल ऑफ साइंस मिला 1987 में, हमारी इंडिया ने दिया। और इंडिया नहीं, इंडियन गवर्नमेंट ने 1969 में पद्मा विभूषण अवार्ड भी दिया था खुराना जी को।